Hello friends, welcome to our channel physics point academy. जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस क्लास में हमने betatron को डिस्कस किया था और betatron प्रतिबंध तक हमने वहाँ पे डिस्कस किया था और उसके बाद में उससे रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ को डिस्कस किया था। आज की जो क्लास है उसमें हम ये कैलकुलेट करेंगे कि इलेक्ट्रॉन द्वारा betatron में कितनी ऊर्जा को गेन किया जाता है, मतलब कितनी ऊर्जा तक वो गेन कर सकता है betatron में। तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। तो आज का जो हमारा जो टॉपिक है, betatron में इलेक्ट्रॉन द्वारा प्राप्त ऊर्जा की गणना। आज का जो हमारा जो टॉपिक है इलेक्-, betatron में इलेक्ट्रॉन द्वारा प्राप्त ऊर्जा की गणना करना। अब देखो, आपको पता है कि हमने वहाँ पे बताया था कि betatron में हम जो चुंबकीय क्षेत्र अप्लाई करते हैं वो कैसा चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र होता है, प्रत्यावर्ती चुंबकीय क्षेत्र या जो परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र भी इसे कह सकते हैं। तो लिखा है कि माना betatron के चुंबकीय ध्रुवों के बीच चुंबकीय जो फ्लक्स का जो मान है वो फाई बराबर phi naught sine omega T है। मतलब चुंबकीय जो फ्लक्स है वो चुंबकीय क्षेत्र से तो रिलेटेड होता है कि कितना फ्लक्स गुजरेगा वो चुंबकीय क्षेत्र की क्वांटिटी पर डिपेंड करता है। तो चुंबकीय जो क्षेत्र है वो भी क्या होगा, प्रत्यावर्ती होगा। तो चुंबकीय फ्लक्स, सॉरी चुंबकीय फ्लक्स जो होगा वो भी क्या होगा, परिवर्ती चुंबकीय फ्लक्स होगा। तो मान लेते हैं कि betatron के चुंबकीय ध्रुव के बीच में चुंबकीय जो फ्लक्स का जो मान है वो कितना है, फाई बराबर phi naught sine omega T. अब यहाँ पे कुछ बेसिक टर्म है, फाई नोट क्या है और ओमेगा टी क्या है, ओमेगा क्या है। तो देखो यहाँ पे लिखा है कि फाई नोट जो है चुंबकीय फ्लक्स का जो है शिखर मान है। फाई नोट क्या है, चुंबकीय फ्लक्स का शिखर मान, जबकि ओमेगा जो क्या है, जो आपने प्रत्यावर्ती चुंबकीय जो क्षेत्र दिया है उसको, उसकी आवृत्ति है। तो जो ओमेगा जो है परिवर्ती चुंबकीय फ्लक्स की क्या है, आवृत्ति है। ओमेगा क्या है, परिवर्ती जो चुंबकीय फ्लक्स है उसकी फ्रीक्वेंसी है। अब देखो ये तो इलेक्ट्रॉन द्वारा प्राप्त ऊर्जा की हम गणना कर रहे हैं। हमने बता दिया कि जो, जो चुंबकीय जो फ्लक्स है वो क्या है, फाई बराबर phi naught sine omega T. अब आगे है कि betatron में, betatron में इलेक्ट्रॉन चौथाई वक्र, मतलब टी बाई फोर समय के लिए क्या होता है, सॉरी सॉरी तो हाँ, तो हमने आपको बताया था कि betatron में इलेक्ट्रॉन जो होता है वो टी बाई फोर समय के लिए क्या होता है, एक्सीलेट होता है। तो जो समय टी है ना उसको हमने यहाँ पे फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में लिखा है। तो इसको हमने टी बाई फोर जो है तो इसको वन बाई फोर तो ऐसे लिख लिया। और जो आवर्तकाल जो है ना, आवर्तकाल और फ्रीक्वेंसी में क्या रिलेशन होता है, टी बराबर टू पाई अपॉन ओमेगा, ये रिलेशन होता है, आवर्तकाल बराबर टू पाई अपॉन ओमेगा। तो जो आवर्तकाल को जो है ना फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में लिख लिया हमने टू पाई अपॉन ओमेगा, और फिर यहाँ पे कैलकुलेट करके हमने जो टी बाई फोर की जो वैल्यू है वो आवृत्ति की फॉर्म में क्या हो गई, पाई अपॉन टू ओमेगा। मतलब जो इलेक्ट्रॉन जो है वो बीटाट्रॉन में केवल टी बाई फोर समय के लिए क्या होता है, एक्सीलरेट होता है। तो टी बाई फोर समय जो टी है उसको हमने pi up, pi upon two omega की फॉर्म में हमने यहाँ पे लिख लिया। उसके नीचे लिखा है कि त्वरित प्रक्रम में, मतलब ये जो एक्सीलरेटेड जो प्रोसेस है में इलेक्ट्रॉन का वेग v हो तो इलेक्ट्रॉन द्वारा टी बाई फोर सेकेंड में तय की गई दूरी कितनी होगी। तो दूरी बराबर, देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का आपको वेग दे रखा है और कितने समय के लिए त्वरित प्रक्रम में इलेक्ट्रॉन का वेग v है, तो इलेक्ट्रॉन द्वारा टी बाई फोर समय में तय की गई दूरी कितनी होगी। तो दूरी बराबर होता है समय इंटू चाल, तो समय तो ये हो गया टी बाई फोर और चाल हो गई v, तो v ऐसे कैसे, और देखो टी बाई फोर जो समय है इसको फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में हमने पाई अपॉन टू ओमेगा पहले अभी देखो लिखा है यहाँ पे पाई अपॉन टू ओमेगा। तो टी बाई फोर समय में इलेक्ट्रॉन के द्वारा बीटाट्रॉन में जो तय की गई जो दूरी है वो कितनी हो गई, v pi upon two omega. यहाँ पे जो v की जो वैल्यू है हम आपको बता देते हैं अप्रोक्सीमेटली c, मतलब वेलोसिटी ऑफ लाइट के इक्वल है। तो जो सी बी एच की जो बुक है उसमें यहाँ पे v की v को जो है c की टर्म में लिया है, तो उसमें v और c में है ना आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखो ये तो दूरी हो गई, कितनी दूरी चलेगा इलेक्ट्रॉन बीटाट्रॉन में टी बाई फोर समय में v pi upon two omega. Next है, अब देखो प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल F बराबर होता है E upon two pi R d phi by d T. जब हमने betatron condition निकाली थी ना, समीकरण तीन जो वहाँ पे हमने दिया है, तो उसमें इस चीज़ को मेंशन कर रखा है कि इलेक्ट्रॉन पे कितना बल लगेगा, E upon two pi R d phi by d T, electron पर लगने वाला बल। अब देखो यहाँ पे हम बल कैलकुलेट कर रहे हैं, तो देखो यहाँ पे फाई जो है ना फ्लक्स की वैल्यू आपको यहाँ पे रखनी पड़ेगी, तो E upon two pi R तो ऐसे के ऐसे रह जाएगा और d by d T phi naught sine omega t की हमने यहाँ पे वैल्यू रख दी। अब देखो ये फाई नोट तो कांस्टेंट वैल्यू आगे चली जाएगी, तो आपके पास वैल्यू होगी ई तो ऐसे कैसे, फाई नोट ऐसे कैसे और टू पाई आर ऐसे कैसे। अब जब आप साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएट करोगे टी के रेस्पेक्ट में, तो देखो साइन ओमेगा टी का तो क्या हो जाएगा कोस ओमेगा टी, और फिर ओमेगा टी का क्या हो जाएगा ओमेगा। तो ये ओमेगा जो है इसको यहाँ पे आ गया और आपके पास जो फाइनल जो टर्म आ गई वो E omega phi naught upon two pi R cos omega t. तो ये लगने वाला बल हो गया किसी भी क्षण, मतलब कोई इंस्टेंट ऑफ टाइम पे किसी भी क्षण या कह सकते हैं प्रति सेकंड betatron में इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल ये हो गया, प्रति क्षण इलेक्ट्रॉन पर betatron में लगने वाला बल क्या हो गया, एफ बराबर E omega phi naught upon two pi R cos omega T. लेकिन हमें तो औसत बल निकालना हो तो टी बराबर जीरो से टी बराबर टी बाई फोर, और टी बाई फोर को हम लिख सकते हैं पाई अपॉन टू ओमेगा। समय तक इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल कितना हो जाएगा वो हम कैसे निकालेंगे, एफ एवरेज, सॉरी एफ जो एवरेज है उसकी वैल्यू देखो, औसत बल हम यहाँ पे निकाल रहे हैं तो ऊपर कुल बल बटे कुल समय, कुल बल बटे कुल समय। तो देखो ये जो है ऊपर वाली जो टर्म है ये जीरो से टी बाई फोर समय में कुल बल है बटे जीरो से टी बाई फोर कुल समय। अब देखो, अब टी बाई फोर को हम आपको बार बार बता चुके हैं pi upon two omega frequency के टर्म में लिख सकते हैं। तो देखो यहाँ पे एफ की जो वैल्यू है, यहाँ पे हम ये किसी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल, किसी क्षण जो इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल ये होता है। तो इंस्टेंट ऑफ टाइम पे इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला बल ये हो जाएगा और जीरो से टी बाई फोर समय में हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे तो जीरो से लिमिट हो जाएगी जीरो से पाई अपॉन टू ओमेगा और E omega phi naught upon two omega two pi R cos omega T D T बटे ये जीरो से टी बाई फोर मतलब जीरो से pi upon two omega D T, ये होगी इसकी लिमिट। अब देखो एफ एवरेज जो है इसमें जो कांस्टेंट जो वैल्यू है E E omega phi naught upon two pi R, इसको तो हम आगे ले लेंगे और कोस ओमेगा जीरो से pi upon two omega cos omega T D T और नीचे जैसे इसका डी टी का टी होगा फिर अपर लिमिट और लोअर लिमिट को रखेंगे तो हमारे पास जो इंटीग्रेशन की जो वैल्यू है पाई अपॉन टू ओमेगा आ गई। अब देखो अब ये E omega phi naught, E omega phi naught upon two pi R ऐसे कैसे, और देखो कोस ओमेगा टी का हो जाएगा साइन ओमेगा टी और ओमेगा टी का क्या हो जाएगा वन अपॉन ओमेगा। तो ये इसका कोस ओमेगा टी का जो ओवरऑल कह सकते हैं इंटीग्रेशन जो होगा साइन ओमेगा टी बटे ओमेगा, क्योंकि देखो आपने साइन टू एक्स का पढ़ा होगा, साइन टू एक्स का होता है, सॉरी कोस टू एक्स का होता है साइन टू एक्स बटे टू, वैसे ही कोस ओमेगा टी का क्या हो जाएगा साइन ओमेगा टी बटे ओमेगा, और फिर ये लिमिट रख देंगे जीरो से पाई अपॉन टू ओमेगा। फिर ये वैल्यू हम यहाँ पे देखो इस ओमेगा से ये ओमेगा कैंसिल हो रहा है, बाकी ऊपर चला जाएगा। देखो इस टू से ये टू भी कैंसिल हो रहा है। अब देखो हमारे पास जो वैल्यू आई ना, सॉरी हाँ हमारे पास जो वैल्यू आई E omega phi naught upon pi square R, और यहाँ पे अपर लिमिट और लोअर लिमिट रखेंगे साइन ओमेगा टी की वैल्यू पाई अपॉन ओमे टू ओमेगा, फिर जीरो रखेंगे साइन ओमेगा, फिर जीरो। फिर हमारे पास जो फाइनल जो वैल्यू मिल जाती है ना, एफ एवरेज बराबर होता है E omega phi naught pi square R, और इसकी हो जाएगी ये देखो ओमेगा से ओमेगा, फिर साइन पाई बाई टू तो वन होता है और साइन जीरो जीरो होता है। तो एफ एवरेज की जो वैल्यू आपके पास आ जाती है ई ओमेगा फाई नोट बटे पाई स्क्वायर आर, इसको इक्वेशन सात दो। अब देखो यहाँ से जो ये फाई नोट जो आ रहा है ना, शिखर मान, किसका शिखर मान, प्रत्यावर्ती जो फ्लक्स है उसका शिखर मान हम कैसे निकालेंगे। तो देखो एक बार तो आप इसी कंडीशन को कंडीशन को हमने रिपीट किया है कि एफ एवरेज बराबर ई ओमेगा फाई नोट बटे पाई स्क्वायर आर, जहाँ पे एफ नोट की जो वैल्यू है, इसका जो शिखर मान है वो कितना है, two pi R square B. अब देखो इसकी वैल्यू आप कैसे निकालोगे, जो betatron जो है ना हमने कंडीशन पढ़ी थी वो थी d phi by d T बराबर two pi R square d B by d T. तो डी टी से तो डी टी कैंसिल करो। अब इसको देखो जो फाई को हमने इंटीग्रेट करना है मिनिमम वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू जीरो है, मैक्सिमम वैल्यू फाई नोट है। Two pi R square constant है, इसको कंसिडर नहीं करना है, और जो डी बी है वो परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र है, तो ये जीरो से मैक्सिमम वैल्यू बी या बी नोट कुछ भी मान सकते हो। आप बी मान लो, चलो हम यहाँ पे बी ले रहे हैं, लेकिन जो फर्स्ट ग्रेड में क्वेश्चन पूछा था वहाँ पे मैक्सिमम जो वैल्यू उसके बी नोट कंसिडर की थी, तो आप अपने जो वहाँ पे तो हम उसको जनरलाइज कर लेंगे बाद में, लेकिन यहाँ पे जो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू है जीरो से बी और डी बी, तो इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी फाई नोट बराबर हो जाएगा two pi R square B. तो फाई नोट की वैल्यू रखेंगे तो यहाँ से जो फोर्स की जो वैल्यू हो जाएगी फाई नोट की वैल्यू रखने के बाद में two E omega R B बटे पाई, इसको समीकरण आठ आठ दो। अब देखो ये बल आ गया आपके पास, अब ये जो लाइन आप लिखो तो लिखो, मत लिखो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखो ये कह रहा है कि वी पाई बटे टू ओमेगा दूरी तय करने में इलेक्ट्रॉन द्वारा ग्रहण की गई ऊर्जा, मतलब इतनी दूरी तय करनी है इलेक्ट्रॉन को तो वो कितनी ऊर्जा ग्रहण करेगा। तो देखो जब आपने ग्यारहवीं क्लास में काइनेटिक एनर्जी के लिए डेरिवेशन किया होगा तो पोटेंशियल एनर्जी के लिए डेरिवेशन किया होगा, या कह सकते हैं हिंदी में गतिज ऊर्जा के लिए आपने डेरिवेशन किया होगा, स्थितिज ऊर्जा के लिए डेरिवेशन किया होगा। तो वहाँ पे हम पढ़ाते हैं कि जो हमारे जो द्वारा जो किया गया कार्य है वही किस में कन्वर्ट होता है, ऊर्जा में कन्वर्ट होता है। मतलब जो हमारे जो द्वारा जो किया गया जो कार्य है हमारे द्वारा जो किया गया कार्य है, सॉरी एक मिनट, हमारे द्वारा जो किया गया जो कार्य है वो ही किसमें कन्वर्ट होता है, ऊर्जा में। अब देखो वैसे आप ऐसे भी एस्टिमेट कर सकते हो कि इसकी जो मात्रक जो होता है ना, ऊर्जा का मात्रक भी जूल होता है और कार्य का मात्रक भी जूल होता है, तो ये दोनों क्वांटिटी एक ही चीज़ है, बस इसको अलग-अलग लैंग्वेज में लिखा है। तो देखो अब इलेक्ट्रॉन को v pi upon two omega दूरी तय करने में इलेक्ट्रॉन कितनी ऊर्जा ग्रहण करेगा, तो कितना कार्य करेगा, कार्य तो क्या, वो क्या मैग्नेटिक फील्ड कर रहा है कार्य तो, तो ये कितनी ऊर्जा ग्रहण करेगा। तो देखो कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन, बल गुणा विस्थापन, कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन। और ये कार्य जो किया गया है ये किसके द्वारा, मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा किया गया है। तो जो ऊर्जा होगी वो क्या होगी, ये तो, ये तो हो गई विस्थापन और ये हो गया बल। देखो ये एफ एवरेज यही तो है जीरो से टी बाई फोर समय के लिए, तो ये तो बल हो गया और ये दूरी है, मतलब ये विस्थापन ही तो है, ये दूरी हो गई। तो ये कार्य कैसे, बल गुणा विस्थापन कैसे, बल गुणा दूरी कह सकते हैं। तो कितना कार्य किया जाता है, तो बल तो देखो बल की वैल्यू तो ये आ गई और विस्थापन की वैल्यू ये या दूरी की वैल्यू ये आ गई, तो इतना काम करेगा। तो दोनों की वैल्यू हमने यहाँ पे रखी। तो इलेक्ट्रिक जो एनर्जी है इलेक्ट्रॉन के द्वारा बीटाट्रॉन में कितनी अधिकतम ऊर्जा गेन करेगा टी बाई फोर समय में, ई वी आर बी। देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का मास का कहीं पे जिक्र नहीं है, तो इसका मतलब हम कहेंगे कि इलेक्ट्रॉन द्वारा जो ग्रहण की गई जो ऊर्जा है वो इलेक्ट्रॉन के मास पे डिपेंड नहीं करती है। तो ये जो टर्म है ये RPSC first grade school lecture 2018 में यहाँ से पूछा गया था क्वेश्चन, किस हिसाब से पूछा गया तो वो भी ये भी हम आपको बता देंगे। तो लिखा है कि अतः स्पष्ट है कि बीटाट्रॉन से प्राप्त ऊर्जा जो है आवेशित जो कण है उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है। तो बीटाट्रॉन में कितनी ऊर्जा गेन करेगा इलेक्ट्रॉन, हमने यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको बता दिया है। अब उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था जो RPSC first grade school lecture 2018 में क्वेश्चन आया था। ये देखो ये सेम टू सेम है। देखो आर त्रिज्या के बीटाट्रॉन में देखो लिखा है कि आर त्रिज्या के बीटाट्रॉन में बी नोट आयाम व ओमेगा कोणीय आवृत्ति के चुंबकीय क्षेत्र क्या किया जाता है, स्थापित किया जाता है। इसे वी वेग से इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा है। तो आपका देखो V E R B naught ये जो ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा और आपको भी यहाँ पे कंपेरिजन कर लेता है। नेक्स्ट है देखो बीटाट्रॉन का हमने पिछली क्लास में भी betatron condition पे सेम क्वेश्चन किया था, लेकिन एक बार और ये RAJASTHAN UNIVERSITY M.Sc एंट्रेंस में रिपीट हुआ था। इस बार कुछ betatron condition कुछ इस प्रकार से आई थी। देखो ये कैपिटल आर स्क्वायर है, सॉरी। तो देखो आपके पास है that the betatron condition is where the symbol have usual meaning.
betatron प्रतिबंध है, संकेतों का सामान्य अर्थ है जो होना चाहिए। जो फाई वो फ्लक्स को बताता है, बी मैग्नेटिक फील्ड को बताता है, आर जो है स्थायी कक्ष की त्रिज्या है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, d phi by d t two pi r square d B by d t, ये betatron प्रतिबंध है, या d phi by d t एक बटा two pi r square d B by d t, ये betatron प्रतिबंध है, या d phi by d t root two pi r d B by d t, ये betatron प्रतिबंध है, या d phi by d t upon one upon root pi square d B by d t, ये betatron condition है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने अपना जो ऑप्शन है वो गैस कर लिया होगा। और हमारा जो सही जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, A, d phi by d t two pi r square d B by d t, ये जो अभिष्ट betatron condition है। तो उम्मीद करता हूँ आज की हमारी क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं। और ये हमारे लिए बहुत मोटिवेशन का काम करती है कि एक आदमी दस आदमियों की सेवा करता है तो उसको कैसा अच्छा लगता है, एक वही आदमी पचास आदमियों की सेवा करता है तो उसमें सेवा भाव ज़्यादा आएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड करें और अधिक से अधिक सब्सक्राइब कराएं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।